glowofphysics में आप सबका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है प्रत्यावर्ती धारा भाग 4, alternatingcurrent part-4। ठीक है बच्चों, धीरे धीरे प्रत्यावर्ती धारा का जो चैप्टर है वो आगे की ओर बढ़ रहा है बच्चों। और बच्चों आप जितने भी कॉन्सेप्ट हैं उनको आप समझ पा रहे होंगे बच्चों। तो बच्चों अब जो है हमने इसमें जो है कुछ परिभाषाएं हैं, डेफिनेशन है, वो आपको बताना है। पहला है बच्चों महत्तम मान अथवा शिखर मान। महत्तम, महत्तम मान, इसी को शिखर मान भी कहते हैं, शिखर मान, और इसी को आयाम भी कहते हैं, एम्पलीट्यूड भी कहते हैं, आयाम। ठीक है बच्चों, यहाँ पर जो है maximum value, maximum value, maximum value महत्तम मान, पीक वैल्यू, पीक वैल्यू, या जो है बच्चों एम्पलीट्यूड भी कहेंगे। ठीक है बच्चों, अब आपको इसके बारे में समझना है बच्चों। तो बच्चों हम क्या कर रहे हैं, हम कुंडली को क्या कर रहे हैं, घुमा रहे हैं बच्चों। तो कुंडली क्या कर रही है बच्चों, आवर्त गति कर रही है। एक सेकंड में कितने चक्कर लगा रही है या एक दोलन में कितना समय लग रहा है बच्चों, इसके बारे में आपको बताना है बच्चों। वो आप आगे आप पढ़ेंगे, इसका जो है आवृत्ति क्या होगी और उसका आवर्तकाल क्या होगा। लेकिन बच्चों इससे पहले जो है बच्चों आपको शिखर मान आपको बताना है बच्चों। तो बच्चों इस प्रकार से आप क्या करेंगे, एक ग्राफ बना देंगे बच्चों। इसको साइन कर्व कहते हैं बच्चों या वक्र कहते हैं बच्चों। इधर जो है आपने टाइम को ले लिया, इधर को जो है बच्चों आप वोल्टेज और सॉरी बच्चों वोल्टेज और धारा को इधर आप ले लेंगे बच्चों। तो इस प्रकार से जो है बच्चों आपका ग्राफ बन जाएगा। ये देखिए बच्चों, आधा चक्र ये है और आधा चक्र आपका ये हो गया है बच्चों। अब देखिए बच्चों, ये जो है हमने जो है वोल्टेज का, ठीक है बच्चों, ये वोल्टेज का ग्राफ आपका बन गया है, ये आपका हो गया वोल्टेज, और इसी के करस्पॉन्ड जो है आपकी धारा भी उत्पन्न होगी बच्चों। इस प्रकार से आपको देखना है। ये देखिए बच्चों, अब ये है क्या है बच्चों, धारा, ये है धारा, ठीक है, प्रत्यावर्ती धारा, और ये है वोल्टेज, ठीक है बच्चों। अब क्या हो रहा है बच्चों, यहाँ पर क्या हो रहा है बच्चों कि जीरो, धारा जीरो से क्या हो जा रही है, यहाँ पे अधिकतम हो जा रही है बच्चों। ये देखिए धारा जीरो से अधिकतम होगी और वोल्टेज भी जो है क्या हो गया, जीरो से अधिकतम हो गया बच्चों। इसको आप कहेंगे वी जीरो, ठीक है बच्चों। ये देखिए ध्यान से देखिए बच्चों, बहुत ही आसान है, थोड़ा समझना है आपको बच्चों। और उसके बाद पहले जीरो से अधिकतम हो रही है, जीरो से अधिकतम, और फिर अधिकतम से क्या हो रही है यहाँ पर बच्चों, दोनों जीरो हो जा रहे हैं। यहाँ पर जो है वी भी जीरो हो जा रहा है और आई भी क्या हो जा रही है, जीरो हो जा रहा है। यहाँ पर आई मैक्सिमम हो जा रही है और वी भी मैक्सिमम हो जा रहा है बच्चों। उसके बाद जो है फिर जीरो से जो है दूसरी डायरेक्शन में, ये देखो बच्चों ये धारा की दूसरी डायरेक्शन है, ठीक है बच्चों, अधिकतम हो जाएगा और वोल्टेज भी क्या हो जाएगा, दूसरी डायरेक्शन में अधिकतम हो जाएगा बच्चों। तो यहाँ पर इस अधिकतम मान को क्या कहते हैं, आयाम कहते हैं या शिखर मान कहते हैं बच्चों। ये वोल्टेज का शिखर मान, ठीक है बच्चों, ये विपरीत दिशा में, ये विपरीत दिशा में माइनस कर देंगे बच्चों, चूंकि दिशा विपरीत है तो माइनस कर देंगे, ठीक है बच्चों। तो इसने क्या कर दिया बच्चों, कुंडली जो, कुंडली ये देखिए बच्चों, जो कुंडली है उसने जो है पूरा एक दोलन कर दिया, एक चक्कर लगा दिया बच्चों। यहाँ से कुंडली शुरू हुई है बच्चों, ये देखिए, ये देखिए ओ से मान लीजिए यहाँ पर ये पॉइंट ए है, ए पर गई बच्चों, ए से फिर कहाँ पर आ गई बच्चों, ये ओ पर आ गई है, फिर ओ पर आ गई है, ओ से कहाँ चली गई है, बी पे चली गई है, और बी से कहाँ आ गई है, ओ पर आ गई। इसको कहते हैं बच्चों एक दोलन, एक दोलन, एक साइकिल, एक दोलन या एक साइकिल इसको कहते हैं। तो यहाँ पर जो है धारा, धारा या वोल्टेज का अधिकतम मान, अधिकतम मान, इसी को क्या बोला बच्चों आपको, आपने क्या बोला, शिखर मान, शिखर मान या आयाम कहा आपने। ठीक है बच्चों, धारा या वोल्टेज का जो शिखर मान है उसी को आपने क्या बोला, आयाम कहा। ठीक है बच्चों, इसको किसके द्वारा दिखाएंगे बच्चों, आपको किसके द्वारा, वोल्टेज को तो वी जीरो द्वारा दिखाएंगे और धारा को आई जीरो द्वारा दिखाएंगे। अब ये बताओ बच्चों कि जब कुंडली एक चक्कर लगा रही है, जब कुंडली पूरा एक चक्कर लगा रही है, ये देखो ये कुंडली एक चक्कर लगा रही है, तो धारा और वोल्टेज भी जो है क्या कर रहे हैं, एक चक्कर लगा दे रहे हैं। दो बार, कितनी बार बच्चों, दो बार अधिकतम हो रही है। कितने बार बच्चों, यहां पर मैं लिख दूं, यहां पर लिख दूं बच्चों, यहां पर क्या हो रहा है, धारा, धारा तथा वोल्टेज, वोल्टेज दो बार, दो बार क्या हो रहे हैं, दो बार अधिकतम, अधिकतम व दो बार, दो बार शून्य हो रहे हैं एक चक्कर में। एक चक्कर में धारा और वोल्टेज क्या हो रहे हैं, दो बार अधिकतम हो रहे हैं और दो बार शून्य हो रहे हैं। ठीक है बच्चों, ये देखो बच्चों, ये जीरो से शुरू हुआ अधिकतम, फिर जीरो हो गया, फिर क्या हो गया अधिकतम, फिर जीरो हो गया। ठीक है बच्चों, तो एक चक्कर जो है यहाँ से यहाँ तक उसने पूरा कर दिया है बच्चों। तो जो धारा और वोल्टेज का अधिकतम मान है उसी को आप क्या कहते हैं, इसका शिखर मान कहते हैं बच्चों। अब दूसरा जो है पॉइंट आपको बताना है बच्चों, अब दूसरा पॉइंट जो है आपको बताना है वो है बच्चों आवर्तकाल। बहुत ही महत्वपूर्ण है बच्चों, सामान्य है आवर्तकाल। आवर्तकाल इसी को बोलते हैं, दोलन काल भी इसी को बोलते हैं। ठीक है बच्चों, या तो आवर्तकाल बोलो या तो दोलन काल बोलो बच्चों। ठीक हो, टाइम पीरियड इसको कहते हैं, टाइम पीरियड। अब टाइम पीरियड क्या है, एक दोलन करने का समय। ठीक है बच्चों, एक दोलन करने में जितना समय लगेगा बच्चों उसी को हम कहते हैं एक दोलन। इसी एक दोलन को कहते हैं एक साइकिल। ठीक है बच्चों, एक दोलन या एक साइकिल का समय, ठीक है बच्चों, अब मैं यहाँ समझाता हूँ आपको। एक इसको, इसका आवर्तकाल क्या होगा, ओ से ए पर गया, ए से ओ पर गया, ओ से बी पर गया, बी से फिर ओ पर आया, जितना समय लगेगा उसको उसका क्या कहेंगे, दोलन काल कहेंगे बच्चों। ठीक है, एक साइकिल। ठीक है बच्चों, तो टी बराबर, यहाँ देखिए बच्चों, टी बराबर होता है टू पाई बटे ओमेगा। ठीक है बच्चों, ये इसका क्या हो गया, दोलन काल हो गया बच्चों। और कहाँ से आया बच्चों ये, ये देखो यहाँ पर ओमेगा बराबर होता है टू पाई एन। ठीक है बच्चों, लेकिन फ्रीक्वेंसी के केस में यहाँ पर एफ लिख दिया बच्चों। ठीक है बच्चों, यहाँ पर देखिए ओमेगा बराबर टू पाई एफ हो गया, और एफ जो होता है वो उल्टा होता है किसके, फ्रीक्वेंसी जो है उल्टी होती है किसकी, आवर्त काल की। ठीक है बच्चों, तो हमारे पास जो है फॉर्मूला क्या आ गया है, टी बराबर टू पाई बटे ओमेगा। तो आप समझ गए बच्चों, प्रत्यावर्ती धारा या प्रत्यावर्ती वोल्टेज जो है एक दोलन करने में जितना समय लेता है, अर्थात कुंडली जो है, अब मेन तो कुंडली है, कुंडली जो है एक पूरा चक्कर घूमने में कितना समय ले रही है, उसी को हम क्या कहेंगे, प्रत्यावर्ती धारा या प्रत्यावर्ती वोल्टेज का क्या कहेंगे, दोलन काल कहेंगे बच्चों। ठीक है बच्चों, अब बच्चों जो है इसमें आता है बच्चों, अब आती है आवृत्ति। आवृत्ति इसको फ्रीक्वेंसी कहते हैं बच्चों आपको। ठीक है बच्चों, अब फ्रीक्वेंसी क्या होगी बच्चों, ये आपको जाननी है। तो बच्चों सामान्य अर्थों में जो फ्रीक्वेंसी होती है वो होती है एक सेकंड में या एक सेकंड में या एक सेकंड में चक्करों, इसी को कहते हैं दोलनों, दोलनों की संख्या। ठीक है बच्चों, उसने एक सेकंड में कितने दोलन किए। देखो बच्चों इस प्रकार से ये देखिए, मैं थोड़ा सा बना दूं, ये बना दिया बच्चों मैंने। चलो मैं धारा को दिखा देता हूँ। ठीक है, ये प्रत्यावर्ती धारा है, इधर क्या है, समय है। अब देखिए बच्चों यहाँ पर मैं तीन, मैं यहाँ पर तीन दोलन दिखाता हूँ बच्चों। तो देखिए बच्चों ये हो गया, ये हो गया, ये एक दोलन हो गया। फिर यहाँ से यहाँ तक कितना हो गया, दो दोलन हो गए। फिर यहाँ से यहाँ तक कितने दोलन हो गए, तीन दोलन हो गए। फिर यहाँ से यहाँ तक कितने दोलन हो गए, चार दोलन हो गए बच्चों। तो बच्चों कितना, अब मैं यहाँ पर दिखाऊं, ये हो गया आपका एक दोलन, फिर यहाँ से यहाँ तक कितना हो गया, ये भी एक दोलन है, तो एक और एक कितना हो गया, दो दोलन हो गए। फिर यहाँ से यहाँ तक कितना हो गया, फिर ये एक दोलन है, ठीक है बच्चों, ये देखो एक दोलन हो गया। फिर यहाँ से यहाँ तक भी क्या है, ये क्या है, एक दोलन है, ठीक है बच्चों। मान लीजिए, मान लीजिए जो है एक सेकंड में, एक सेकंड में जो कुंडली है वो चार दोलन कर ले, मतलब यहाँ से घूम के यहाँ तक चली जा रही है। एक सेकंड में कितना दोलन, चार दोलन किए ना बच्चों इसने, ठीक है बच्चों, एक दोलन, दो दोलन, तीन दोलन, चार दोलन, ठीक है। तो आवृत्ति कितनी होगी बच्चों, आवृत्ति बराबर चार दोलन कितने सेकंड में किए, प्रति सेकंड, अर्थात एक सेकंड में यहां से यहां तक एक सेकंड लगा उसको, एक सेकंड में उसने क्या कर दिया बच्चों, चार दोलन कर दिए, या इसको कहते हैं चार साइकिल, चार साइकिल प्रति सेकंड, ठीक है बच्चों। अब जो है हमारे घरों में, घरों में आने वाली, घरों में आने वाली एसी alternatingcurrent की आवृत्ति, आवृत्ति एफ जो होती है वो 50 साइकिल प्रति सेकंड होती है। अब देखो बच्चों, इसका मतलब एक सेकंड में कितना दोलन कर दिया उसने, 50। यहाँ तो मैंने उदाहरण के तौर पे कितने दिखाए बच्चों, केवल चार दिखाए, एक दो तीन चार दिखाए, उसने कितने दोलन कर दिए, 50 दोलन कर दिए बच्चों। अब हम ये जानते हैं, देखिए बच्चों, टी बराबर क्या है, टू पाई बटे ओमेगा। ओमेगा क्या है, कोणीय वेग है बच्चों। ये देखिए, तो ये जो फ्रिक्वेंसी होती है, यहाँ एफ लिखेंगे, एन नहीं लिखेंगे, ये फ्रिक्वेंसी जो है क्या होती है, टाइम पीरियड की अपोजिट होती है, उल्टी होती है, व्युत्क्रमानुपाती होती है बच्चों। तो फ्रीक्वेंसी कितनी हो जाएगी बच्चों बताओ, वन अपॉन टू पाई बटे ओमेगा, ठीक है बच्चों। और ये ओमेगा कहाँ चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा, तो ओमेगा अपॉन टू पाई। तो बच्चों आपको एक चीज बतानी है हमको, ये प्रत्यावर्ती धारा, प्रत्यावर्ती वोल्टेज और प्रत्यावर्ती विद्युत भार तीनों की क्या है, फ्रीक्वेंसी है, एक होगी बच्चों। एक ही फ्रीक्वेंसी से क्या करेंगे, वो क्या करेंगे, एक ही फ्रीक्वेंसी से जो है वो चलेंगे बच्चों। अर्थात एक सेकंड में क्या करेंगे, पचास साइकिल, पचास दोलन कर देगी बच्चों जो है आपकी एसी है। ये देखो बच्चों फ्रीक्वेंसी तो ये होगी और टाइम पीरियड, यहाँ देखो बच्चों टाइम पीरियड सबका यही होगा बच्चों। ये देखो कितना होगा बच्चों, टू पाई बटे ओमेगा। टाइम पीरियड क्या है बच्चों, एक दोलन का समय है, एक दोलन में कितना समय ले रहा है वो उसका टाइम पीरियड है बच्चों, चाहे प्रत्यावर्ती धारा है चाहे प्रत्यावर्ती वोल्टेज है बच्चों। तो बच्चों बहुत बहुत धन्यवाद, आपने जो है प्रत्यावर्ती धारा की जो है चार वीडियो देख दी हैं बच्चों। और बच्चों यदि जो है आपको जो है इनमें भी कंफर्म नहीं हुआ तो आप क्वेरी कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद बच्चों।